कुछ ऐसे वेल नोन मोबाइल गेम्स जो प्ले स्टोर से हटा दिए गए हैं और हमें से बहुत को पता भी नहीं चला।
मैं कब हो गया ये?
Iron Man three free to play था, पर ओपन वर्ल्ड नहीं। इनफैक्ट ये एक एंडलेस रनर था, जहाँ हम फ्लाई करते रहते हैं और ऑब्स्टेकल्स एंड एनिमीज को रिपल्सर्स का यूज़ करके डिस्ट्रॉय करते हैं। एक छोटी सी बैकग्राउंड स्टोरी भी मिलती थी। जब आयरन मैन थ्री मूवी को आए हुए काफ़ी समय हो गया तो इसका प्लेयर बेस भी धीरे धीरे घटने लगा सो इसे डिसकंटिन्यू करके हटा दिया गया। फिर आते रेसिडेंट इविल फोर पे, जो I guess PC पर काफ़ी लोगों का फेवरेट भी रहा होगा, और इसका story line same to same था। बट हाँ ग्राफिक्स और मैप्स को नर्व किया गया था, ताकि उस समय के मोबाइल डिवाइसेस पर चल पाए। कैमरा एंगल लेवल्स और मैकेनिक्स भी नियर सिमिलर थे। अनफॉर्चुनेटली ये गेम आउटडेटेड हो चुका था, जिस वजह से इसे हटाना ही सही समझा गया। और फाइनली आते हैं असैसिन्स क्रीड के सबसे पहले मोबाइल गेम पर, जो था 2016 में आई आइडेंटिटी इसमें एक डेडिकेटेड स्टोरी लाइन थी और इसके ग्राफिक्स भी मोबाइल डिवाइसेस के लिए बहुत अच्छे थे। बट इसका वर्स्ट पार्ट ये था कि ये गेम पेड था, जिस वजह से बहुत से लोगों को इसे ट्राई करने का मौका नहीं मिला। 2021 में इसके सारे सर्वर्स बंद हो गए, सो प्लेयर्स कोई मेमोरीज और कॉन्ट्रैक्ट्स एक्सेस नहीं कर सकते थे। आपको ये सारे गेम्स याद है? तो कमेंट करके ज़रूर बताना और पूरी वीडियो ज़रूर चेकआउट करना।